Nokia का यहाँ पर नाम जरू से सुने होंगे, आप यहाँ पर Xiaomi और Realme को पीछे छोड़ने की कोशिश कर रहा था Nokia mid-range category में, बट Nokia को हमने no किया था, क्योंकि भाई आप प्राइस थोड़ा ज्यादा रख रहा था, बीच में आपको कुछ अच्छे डिवाइस मिले हैं, जैसे कि Nokia 6.1+, बट उसके बाद दोस्तों, Nokia पहले जैसे हो गया, थोड़ा ज्यादा प्राइस रख रहा था, तो इसलिए दोस्तों, Nokia यहाँ पे कहीं न कहीं गुम हो चुका था, बट फिर से दोस्तों, 6th June को Nokia एक नया डिवाइस लाँच करने जा रहा है, Nokia 6.2, इस डिवाइस के साथ दोस्तों, शायब से Nokia कमबैक कर सकता है, ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि आपको इस डिवाइ करने से मनोगल बरता है, तभी मैं आप लोगों तक ऐसे ही एनरजी के साथ वीडियो पहुंचाने की खोशिश करोंगा, तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं, पहरे बात करते हैं दोस्तों, Nokia 6.2 के डिजाइन के बारे में, यहाँ पर आपको दूस्तों, Nokia 6 6, 10, 12, कितने कैमरा होंगे यहाँ पर पता नहीं, बट यहाँ पर दोस्तों, आपको ट्रिपल कैमरा मिल रहा है, मिड रेंज कैटेगरी में, वो भी Nokia के तरफ से, Zites Optics के साथ, यहाँ पर आपको दोस्तों, फ्रंट में डिजाइन की बात करें, तो नॉचलेस डिस्प्ली हो होंगे दोस्तों, 8MP का वाइड एंगल लेंस होगा, और 5MP का देप्थ सेंसर होने वाला है, पीछे ही आपको फिंगरपिन स्कैनर मिल जाएगा, बाकी स्पेसिफिकेशन की बात करें, तो सब कुछ कनफर्म्ड भाया, ऐसा नहीं है, कि लीग वीडियो है, आप सोचेंगे कि भाया, हाँ, यह अभी तक लॉंच नहीं हुआ है, कहां से यह से बोल रहा है, भाया, ताइवान में सेम डिवाइस लॉंच हो चुका है, Nokia X71 नाम करके, तो उसी सेम डिवाइस को यहाँ पर Nokia 6.2 नाम करके, इंड लाइक एंडर लॉंच करेंगे, तो सब कुछ दूस्तों, है, ऐसा नहीं है, कि लीक है, या फिर आपको भरोसा नहीं करना चाहिए, सब कुछ एकदम confirmed है, एकदम पकी news है, तो मतलब आपका भरोसा सबसे important है, यहाँ पर वीडियो को इसे बात पर लाइक कर दीजेगा, अगर दूस्तों वीडियो पसंद आ रहा है, बात करते हैं दू 3500 mh की बैटरी होगी, प्रोसेसर अभी तक क्यों नहीं बदाया, क्योंकि प्रोसेसर को लेकर भाईया, असली जोल है, क्योंकि यहाँ पर जो मार्केट में आपको मिलता है, अवेलेबल डिवाइसेज, उसमें क्या कुछ मिलता है, स्नाप डेगन का 675, स्नाप डेगन का 710, मिड्रेंज के डेगरी के बात कर रहा हूं, बट नोकिया यहाँ पर कमबैक करने की कोशिश करेगा, स्नाप डेगन 660 के साथ, तो भाईया, 660, मतलब, हाँ, 660 को थोड़ा नजर अंदास किया जा सकता है, बट फिरी भी भाईया, स्नाप डेगन 660 क्यों, आपको यहाँ पर मार्केट में सेम प्राइस में, क्या उससे कम प्राइस में, आपको बेटर ऑप्शन मिलेंगे, स्नाप डेगन 675, स्नाप डेगन 710, तो मुझे लगता है भाईया, नोकिया को थोड़ा प्रोसेसर इंप्रूफ करना चाहिए था, बट अब अगर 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 स्नाप डेगन 660 को, स्नाप डेगन 660 स्टिल एक अच्छा प्रोसेसर है, तो प्रोसेसर के लेकर काफी ज्यादा चर्चा कर लिया है, अब असली मुद्धे पर आते हैं, अनिकि प्राइसिंग, लिक्स के अनुसार आप पहले बता दे भाईया, शूरू करने से पहले कि लिक अब दो दो, क्या ँच्रा पहले को हैं, लिक्सो को फूरू करने वाला कि लिख्ल के लिखए वह यहाँ उच्ि ZB 128 GB variant 20,000 में आपको मिलेगा अब दोस्तों मैं यहां पर जज नहीं करने वाला हूँ Nokia 6.2 को आप जज करेंगे आप बताइए क्या अगर 20,000 में आया Nokia 6.2 क्या चलेगा या फिर नहीं चलेगा या फिर से इस Nokia को हमें नो करना पड़ेगा आपका क्या रहा है नीचे comment section में बताइएगा वीडियो खतम हो चुका है तो आपको पता है क्या मैं बोलूँगा लाइक करने को बोलूँगा तो भया लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा क्योंकि कि यहां आप लोगों तक पहुंचाने का मेरा काम है और आपको दुझाम रहेंगे और आप दुस्तों अपडेटेट रहें के दूझाएग को शेयर भी कर देना बाइजा यह मैं भूल जाता हूं शेयर करने को बोलने को शेर कर देना वीडियो को मैं मिलूँगा ऐसे ही किस इंटरसेंग वीडियो में तब तक लिए दूसे बाई